नमस्कार, Gram panchayat में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि मार्च में 2023 की जो नई वाली पीएम आवास की सूची जारी हुई है, वह सूची आप मोबाइल से कैसे देख पाएंगे। साथ ही साथ यह जान पाएंगे कि इस बार की सूची में क्या आपका नाम आया है या नहीं। इसके अलावा अगर आप चाहते हैं कि आप अपने गांव में ये जानना चाहते हैं कि किन किन व्यक्तियों का नाम पीएम आवास की सूची में सम्मिलित हुआ है, उन सब का नाम आप देख पाएंगे। और इसके लिए आपको कुछ नहीं करना, सिर्फ अपने ही मोबाइल के अंदर घर बैठे मोबाइल के अंदर गूगल ओपन करना है। गूगल ओपन करने के बाद उसके अंदर लिखना है सरकारी वर्दी, जैसा कि स्क्रीन पे आपको दिख रहा है। सरकारी वर्दी लिख करके जैसे ही सर्च करेंगे, आपके सामने जो फर्स्ट वेबसाइट आएगी, इसी के ऊपर आपको टच करना है। टच कर दिया गया और स्क्रीन को नीचे से ऊपर की तरफ आप सरकाएंगे तो आपको मिलेगा। यहाँ पर एक अतिरिक्त जानकारी आपको मैं देना चाहूँगा। अगर आपके परिवार में कोई सरकारी नौकरी की तैयारी करने वाले बालक बालिका हैं तो उनको इसके बारे में ज़रूर बताएं, क्योंकि यहाँ पर सरकारी नौकरी की हर एक अपडेट बड़े ही टाइम से आ जाती है। अब हम चलेंगे आगे पीएम आवास की सूची देखने के लिए। स्क्रीन को नीचे से ऊपर की तरफ ले जाएंगे। नीचे से ऊपर की तरफ जैसे ही ले जाएंगे तो यहाँ पर आपको मिलेगा Gram panchayat, जैसा कि स्क्रीन पे आपको दिख रहा है। Gram panchayat जैसे दिखेगा आपको ध्यान देना है। उसके बाद आपको यहाँ पे टच करना पीएम आवास 2022-23 नई सूची, इस पर टच कर दिया मैंने। उसके बाद यह आपको एक नए पेज में ले जाएगा। यहाँ पर सारी बातें हिंदी में लिखी हैं कि चौदहवां वित्त क्या है, राशन कार्ड, किसान सम्मान निधि, वृद्धा पेंशन, बहुत सारी जानकारी आपको यहाँ मिला है। इसके अलावा पीएम आवास की सूची में आपका नाम क्यों कट जाता है, क्यों लोगों को छांट दिया जाता है, क्या-क्या वजह हो सकता है, सारी बातें स्पष्ट रूप से हिंदी में लिखी हैं। पूरा जानकारी पढ़ने के बाद आप स्क्रीन को नीचे से ऊपर जब करते जाएंगे तो आपको फिर से दिखेगा पीएम आवास 2022-23 नई सूची, इसी के ऊपर आपको टच करना है। जैसे टच करेंगे तो आप ऑफिशियल वेबसाइट पे आ जाएंगे। आने के बाद आपको इसके ऊपर टच करना है आवास सॉफ्ट। आवास सॉफ्ट के ऊपर जैसे ही टच करेंगे तो आपको रिपोर्ट का ऑप्शन दिखाई देगा। इसी रिपोर्ट के ऊपर आपको टच करना है। टच करने के बाद स्क्रीन को नीचे से ऊपर ले जाएंगे और यहाँ पर देखेंगे एच वाले सेक्शन में ये जो एक नंबर लिखा है ना, इसी के ऊपर आपको टच करना है।
टच करने के बाद आपके सामने सिलेक्ट वाला ऑप्शन आ जाएगा। अगर ये सिलेक्ट वाला ऑप्शन आ गया तो समझिए कि आप सही पेज पर हैं। हम सेलेक्ट पर, पहले वाले सेलेक्ट पर टच करेंगे तो यहाँ पे पूछा जाएगा कि आप किस राज्य के हैं। तो हम उत्तर प्रदेश राज्य से हैं तो उत्तर प्रदेश सेलेक्ट करेंगे। आप अपना राज्य सेलेक्ट करिएगा। उसके बाद फिर से सेलेक्ट का ऑप्शन नीचे दिखेगा तो यहाँ पर आपको ज़िला सेलेक्ट करना है। तो उत्तर प्रदेश में हम आजमगढ़ ज़िला सेलेक्ट करते हैं। मैंने सेलेक्ट कर लिया आजमगढ़। इसके बाद फिर से आपको सेलेक्ट करना है कि भाई आजमगढ़ के अंदर कौन सा ब्लॉक है आपका। तो आजमगढ़ के अंदर महाराजगंज ब्लॉक हम सेलेक्ट करते हैं। इसके बाद आपको फिर सेलेक्ट करना है कि महाराजगंज ब्लॉक में किस Gram panchayat के हैं। तो हम महाराजगंज ब्लॉक के अंदर भगवानपुर Gram panchayat से हैं, इसे सेलेक्ट करेंगे। इसी तरीके से आप अपना Gram panchayat, अपना ब्लॉक सेलेक्ट करिएगा। अब फिर सेलेक्ट का बटन आ गया। ये क्या चीज़ है? यहाँ पर पूछा जा रहा है कि किस राज्य के हैं आप, सॉरी किस सन का आप देखना चाहते हैं। तो हम 2022-23 का देखना चाहते हैं तो इस पर टच करेंगे। इसके बाद फिर से सेलेक्ट का ऑप्शन आएगा। इस पर आपको सेलेक्ट करना सबसे ऊपर वाला प्रधानमंत्री आवास ग्रामीण। जैसे इसको सेलेक्ट कर लेंगे तो उसके बाद आपके सामने जोड़ने या घटाने के लिए यहाँ पर ग्रीन कलर में कुछ लिखेगा। मैं जब देख रहा हूँ तो 26 और 30 जोड़ना है, आप जब देखेंगे तो कुछ और लिखा रहेगा। तो जो भी लिखा रहेगा, चाहे जोड़ना होगा चाहे घटाना होगा, तो आप वही काम कर दीजिएगा। करने के बाद आपको इसका जोड़ घटाना जो भी होगा वह यहाँ पे लिखना है। तो 26 और 30 जोड़ेंगे तो 56 आएगा और हम 56 यहाँ पे लिख देते हैं। 56 लिखने के बाद उसके जस्ट नीचे सबमिट बटन है, इसी पे टच करना है। टच करने के बाद आपको दिखाई देगा कि जिन जिन लोगों का नाम पीएम आवास की सूची में था, आया है, उन सब का देखिए यहाँ पर नाम 2022-23 सब कुछ लिखा हुआ है। रजिस्ट्रेशन नंबर भी साथ में यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है, ठीक है। तो जो भी जानकारी आपको चाहिए सारी जानकारी यहाँ पे मिल जा रही है। अब अगर चाहते हैं कि इसे डाउनलोड करना तो इस डाउनलोड बटन पे टच करेंगे आप। टच करने के बाद आपका ये वाला, ये वाला जो लिस्ट है ये डाउनलोड हो जाएगा। मैं इसका स्क्रीनशॉट ले लेता हूँ, उसके बाद मैं डाउनलोड करके दिखाता हूँ।
चलिए मैंने डाउनलोड कर दिया, सॉरी स्क्रीनशॉट ले लिया। अब हम डाउनलोड बटन पे टच कर रहे हैं, किया हमने। अब ये फाइल जैसे ही डाउनलोड हो जाएगा तो ओपन होने के लिए पूछेगा, तो हम जस्ट वंस पे क्लिक करते हैं। तो देखिए फाइल पूरा तरीके से ओपन हो गया और जिन जिन लोगों का नाम है इसमें सबका नाम यहाँ पे शो हो रहा है। तो टोटल कितना नाम है, 41 नेम है। यहाँ पे देखेंगे आप कि इकतालीस नाम है, ठीक है। और इसी तरीके से आप अपने गांव का, अपने ज़िले का, हर जगह यहाँ देखिए, यहाँ पर डेट देखिए अट्ठाईस एक दो हज़ार तेईस, यानी ये जनवरी का फाइनल लिस्ट है, ये इनका जनवरी में हुआ है। ठीक है ना, इक्कीस एक दो हज़ार तेईस इनका प्रोसेस इक्कीस को, इनका देखिए अट्ठाईस को है ना, इनका भी इक्कीस को हुआ है। तो बहुत सारी जानकारी आपको इस चैनल पे मिलती रहेगी, इस नाते इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और हाँ, अगर ये पीडीएफ किसी को शेयर करना चाहते हैं तो ये कोने पर तीन बिंदी आपको मिलेगा, इस पर सेलेक्ट करेंगे, सेंड फाइल पे फिर इस पर सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद पूछेगा कि आपको कहाँ भेजना है, तो आपको व्हाट्सएप पर भेजना है किसी मित्र को, तो व्हाट्सएप के अंदर आ जाएंगे। जिसे भेजना होगा, मान लीजिए इन्हें भेजना है तो इन्हें भेज देंगे, या जिस किसी को भेजना होगा उसे हम भेज देंगे, ठीक है। चलिए हम भेज के दिखा देते हैं। हमने भेज दिया और ये फाइल चला गया। तो इसी तरीके की जानकारी के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब करके रखें। वीडियो कैसा लगा कमेंट ज़रूर कीजिएगा। Thank you.